Hi everyone, this is Anam. Welcome to PhD Jobs and Admission. So आज के इस लेक्चर में हम Research Methodology से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट MCQs देखने जा रहे हैं for your upcoming Awadhesh Pratap Singh University for your PhD entrance examination. जैसे कि आपको पता है इस यूनिवर्सिटी का जो PhD entrance examination है ये आपका 22 ऑफ जुलाई 2022 को कंडक्ट करवाया जा रहा है। तो 22 जुलाई के दिन आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा जिसमें आपको Research Methodology से एग्जाम में क्वेश्चंस देखने मिलेंगे। सो, आपको हंड्रेड क्वेश्चंस टोटल एग्जाम में पूछा जाता है जिसमें आपको 50 क्वेश्चंस जो है ये Research Methodology पर पूछा जाता है और 50 क्वेश्चंस आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो इस तरीके से टोटल आपका पेपर 100 मार्क्स का होता है। तो आपको एग्जामिनेशन को क्वालिफाइड करने के लिए मिनिमम 50% मार्क्स स्कोर करना है, यानी मिनिमम आपको 50 MCQs एग्जाम में मार्क कर कराना है। यानी आप सिर्फ Research Methodology की भी अच्छे तरीके से प्रिपरेशंस कर लो यहाँ पर, तो आप इजीली इस यूनिवर्सिटी के PhD entrance examination को आप क्रैक कर पाओगे। जैसे कि मैंने आपको बताया आ, हमारे इस लेक्चर्स में हम आपको Research Methodology के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो जनरली PhD entrance examination में पूछे जाते हैं, वो सारे क्वेश्चंस हम आपको लेक्चर सीरीज से सॉल्व करवाने की कोशिश करते हैं। लेकिन हमारे इस कंटेंट में आपको सारा डिटेल में सारा हम आपको गाइड करते हैं, इंस्ट्रक्शंस आप हम आपको देते हैं, आपको फॉलो करने हैं वो सारे इंस्ट्रक्शंस, आपको किस तरीके से आ, हमारे कंटेंट का यूज करना है, किस तरीके से आपको टाइम यूटिलाइज करना है, किस तरीके से हमारे इस कंटेंट से आपको क्वेश्चंस पूछे जाने के चांसेस है, ये सारा हम आपको हमारे कोर्स के थ्रू बताते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, वीडियो लेक्चर्स आपको देखने मिलेंगे, नोट्स, मॉक टेस्ट और 1500 प्लस प्रैक्टिस MCQs PDF जो कि हमारा एक रिवीजन का काम करती है ये PDF। तो हमारे इस कंटेंट से आपको एग्जाम में डायरेक्टली 40 से 45 क्वेश्चंस हमारे इसी कंटेंट से पूछे जाएंगे। तो जैसे कि 100% गारंटी के साथ हमारा ये कंटेंट होता है, 100% एश्योरिटी के साथ हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं। सो हमारे स्क्रीन पर जो दिए गए कंटेंट है, अगर आपको इसको एक्सेस करना है तो एक्सेस करने के लिए स्क्रीन पर ये जो नंबर नजर आ रहा है, इस नंबर पर आपको WhatsApp के थ्रू ही हमें कांटेक्ट करना है। याद रखना है आपको सिर्फ और सिर्फ WhatsApp के थ्रू हमें कांटेक्ट करना है, नॉर्मल कॉल इस नंबर पर नहीं लगेगा, आपको WhatsApp के थ्रू ही हमें कांटेक्ट करना है। और आप हमारे ऐप के थ्रू जो कि ग्लोबल ऑनलाइन ऐप है, इस ऐप के थ्रू स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो आप। सो ऐप को एक्सेस करने के लिंक मैंने आपके साथ description box as well as comment section में भी प्रोवाइड कर रखी है, जिससे कि आप वन क्लिक में ही उस लिंक से Research Methodology के कंटेंट को आप एक्सेस कर पाओगे। सो दैट्स इट, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए आज के इस सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। So let's begin with this session. तो एक बार ये MCQ स्टार्ट करने से पहले मैं आपको अच्छे तरीके से हमारे कंटेंट जो हम आपको प्रोवाइड करते हैं, जो स्टडी मटेरियल हम आपको प्रोवाइड करते हैं, उसके बारे में एक बार मैं आपको फटाक से बता दूं कि हमारे इस कोर्स में हम आपको video lectures, mock test, notes provide करते हैं और 1500 प्लस MCQs रिवीजन PDF, ये सारा जो कंटेंट आप देख रहे हो स्क्रीन पर ये आपको एक ही जगह मिलेगा। कई स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इंटरनेट से स्टडी मटेरियल रिफर करते हैं। सो इंटरनेट पे जो लैंग्वेज यूज करी जाती है बहुत डिफिकल्ट लैंग्वेज यूज करी जाती है, जिससे कि आपको समझ नहीं आता है क्या लिखा हुआ है, किस तरीके से ये जो कंटेंट है आपको किस तरीके से रीड करना है, कितना कंटेंट आपको फॉलो करना है, क्योंकि हम हमारे कोर्स में आपको बताते हैं आपको कितना स्टडी मटेरियल यूज करना है। बहुत ज्यादा भी नहीं आपको पढ़ना है, बहुत कम भी नहीं, आपको जितना सफिशिएंट है आपके स्टडी के लिए उतना आपको पढ़ना है। सो, हमारे कोर्स में हम आपको गाइड करते रहते हैं कि किस तरीके से आपको किस टॉपिक पर ज्यादा फोकस रहना है, कहाँ से ज्यादा क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं, ये सारी चीजें हमारे कोर्स में हम आपको बताते हैं। सो, हमारा ये जो कोर्स है हम आपको गारंटी के साथ कहते हैं कि हमारे इसी कोर्स से आपको एग्जाम में 30 से 35 क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाएंगे। तो जल्द से जल्द आपको कोर्स को परचेस करना है। परचेस करने के लिए स्क्रीन पर ये जो नंबर नजर आ रहा है इस पर whatsapp के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है। याद रखिएगा नॉर्मल कॉल्स नंबर पर नहीं लगेगा और आप हमारे इस ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो ऐप को एक्सेस करने के लिंक मैंने आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है। So that's it and let's begin with the MCQs.
Accepting null hypothesis when it is false is निराकरणीय परिकल्पना को स्वीकारना जब ये गलत हो। इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि आपने क्या करा, आपके नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लिया, कब, जब ये फॉल्स थी। तो ये कौन सा एरर कहलाएगा, मतलब आपने जो आपकी जो निराकरणीय परिकल्पना है उसको स्वीकार लिया, कब, जब ये गलत थी। तो ये कौन सा त्रुटि कहलाएगी, मतलब ये कौन सा एरर होगा, हमें ये फाइंड आउट करना है। सो, याद रखिएगा this is very important table, आपको ये टेबल को याद रखना है। सो, याद रखिएगा आप आपके रिसर्च में आप हमेशा नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हो। तो नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करने में आपसे कुछ मिस्टेक्स हो जाती है, उसी को हम कहते हैं एरर्स और जिसे हम त्रुटि कहते हैं। तो आप नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करते हो या फिर रिजेक्ट कर लेते हो। तो जैसे कि एरर्स में आप क्या करते हो, कुछ मिस्टेक्स कर लेते हो। तो उन मिस्टेक्स को, उन एरर्स को हम इस टेबल के थ्रू पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पर नल हाइपोथेसिस, आपकी जो नल हाइपोथेसिस है वो रियलिटी में, रियल में ट्रू है, आपकी नल हाइपोथेसिस ट्रू है, लेकिन आपने इसको क्या कर लिया, रिजेक्ट कर लिया। तो ये कौन सा एरर कहलाएगी आपका, टाइप वन एरर, मतलब आपकी टाइप वन त्रुटि। आपने क्या करा, नल हाइपोथेसिस ट्रू थी फिर भी आपने इसको रिजेक्ट कर लिया, सो ये आपका हो जाएगा टाइप वन एरर। और टाइप टू एरर क्या होता है, आपकी नल हाइपोथेसिस फॉल्स होती है, मतलब आपकी जो निराकरण परिकल्पना होती है ये गलत होती है, फॉल्स होती है, फिर भी आपने इसको क्या करते हो, आप एक्सेप्ट कर लेते हो। आपने क्या किया, नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लिया, कब, जब ये गलत थी, मतलब जब ये फॉल्स थी। तो ये कौन सा एरर हो जाएगा आपका, टाइप टू एरर हो जाएगा। उसी तरीके से इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि आपने आपकी नल हाइपोथेसिस है उसको एक्सेप्ट कर लिया, कब, जब आपकी जो नल हाइपोथेसिस थी वो फॉल्स थी, मतलब आपकी जो निराकरण परिकल्पना है वो आ, उसको आपने स्वीकार कर लिया। कब स्वीकार कर लिया? जब वो गलत थी। तो आप याद रखिएगा जब भी आपकी नल हाइपोथेसिस को आप एक्सेप्ट करते हो, कब? जब आपकी नल हाइपोथेसिस फॉल्स होती है, तब ये हो जाएगा आपका टाइप टू एरर। सो इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा टाइप टू एरर, जिसे हम कहते हैं टाइप टू त्रुटि। सो, अगर आप आपकी जो नल हाइपोथेसिस उसको एक्सेप्ट कर रहे हो कब? जब वो फॉल्स है, तो ये आपका टाइप टू एरर होता है। मतलब कि जो निराकरणीय परिकल्पना है आप उसको स्वीकार ले रहे हो कब? तब ये गलत हो, तो ये हो जाएगा आपका type two error. So type one error हमने जैसा देख लिया। टाइप वन एरर कब अगर होता है? जब आपकी जो नल हाइपोथेसिस है ये ट्रू होती है लेकिन आप उसको रिजेक्ट कर देते हो, तो ये हो जाता है आपका टाइप वन एरर। सो यहाँ पर इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी गलत आंसर हो जाएगा, ऑप्शन विकल्प भी आपका सही उत्तर नहीं होगा इस क्वेश्चन का। उसी तरीके से ऑप्शन सी आपको गिवन है सैम्पलिंग एरर। सैम्पलिंग एरर क्या होता है? Difference between population parameter minus sample statistic. मतलब आपके पॉपुलेशन की आपकी जो आपके पास जो भी इंफॉर्मेशन होगी आप उसको पुट करोगे और माइनस करोगे एंड then आपको सैंपल से जो इंफॉर्मेशन मिल रही है आप वो करोगे, उनको माइनस करके आपको जो भी वैल्यू मिलेगी वो आपका हो जाएगा सैम्पलिंग एरर, जिसे हम कहते हैं त्रिदर्श त्रुटि। तो ये त्रिदर्श त्रुटि भी इस क्वेश्चन का सही उत्तर नहीं होगा, सही आंसर नहीं होगा। Then option D is standard error, जिसे हम कहते हैं मानक त्रुटि। तो स्टैंडर्ड एरर क्या होता है कि आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन आपको सैंपल से जो इन्फॉर्मेशन मिलती है, सैंपल से इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद आप उसको ग्राफ में कन्वर्ट करते हो और आप देखते हो कि ये कितना स्प्रेड आउट है, तो इसी को आप कहते हो कि ये स्टैंडर्ड एरर बताता है कितना ज्यादा कम स्प्रेड, कितना कम स्प्रेड है, कितना ज्यादा स्प्रेड है, इसी को हम कहते हैं स्टैंडर्ड एरर। सो यहाँ पर इस क्वेश्चन में हमें इस बारे में भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, सो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन डी है ये भी गलत हो जाएगा। सो, अगर आपकी नल हाइपोथेसिस को आप एक्सेप्ट कर रहे हो कब? जब ये फॉल्स है, तो ये हो जाएगा आपका टाइप टू एरर, मतलब टाइप टू त्रुटि। सो इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा option A. Next, the bibliography given in a research report, शोध रिपोर्ट में दी गई संदर्भ ग्रंथ सूची। इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि आपके रिसर्च रिपोर्ट में जो बिब्लियोग्राफी लिखते हो तो वो क्यों लिखते हो, उसका पर्पस क्या होता है लिखने का बिब्लियोग्राफी का, मतलब आपकी जो शोध रिपोर्ट होती है उसमें आपका संदर्भ ग्रंथ सूची क्या होती है। अब आपकी शोध की रिपोर्ट में क्यों लिखते हो आप बिब्लियोग्राफी, उसका मोटिव, उसका पर्पस क्या होता है, हमें बेसिकली ये फाइंड आउट करना है इस प्रश्न में, इस क्वेश्चन में। सो बिब्लियोग्राफी का मतलब क्या होता है आपको पहले तो ये पता होना चाहिए। बिब्लियोग्राफी क्या होता है, जिसे हम कहते हैं लिस्ट ऑफ, जिसे हम कहते हैं लिस्ट ऑफ रेफरेंसेस।
आपको याद रखना है बिब्लियोग्राफी को हम कहते हैं लिस्ट ऑफ रेफरेंसेस। रेफरेंसेस का मतलब क्या होता है कि अगर आप आपकी रिसर्च में किसी और रिसर्चर के, आप, अगर आप आपकी शोध में किसी और शोधकर्ता के इंफॉर्मेशन ले रहे हो, उनका कंटेंट यूज कर रहे हो, तो आपको उस शोधकर्ता का प्रॉपर नेम मेंशन करता होता, नेम मेंशन करना होता है। मतलब जो भी आपने जिस भी रिसर्चर का आपने कंटेंट लिया होता है, इंफॉर्मेशन ली होती है, उनका प्रॉपर आपको नेम मेंशन करना होता है, उसे हम कहते हैं रेफरेंसेस। अब आपकी जो बिब्लियोग्राफी होता है, बिब्लियोग्राफी का मतलब होता है एक से ज्यादा रेफरेंसेस को हम कहते हैं बिब्लियोग्राफी। अगर आप आपकी रिसर्च में कुछ अम, अम, बहुत सारे रेफरेंसेस यूज कर रहे हो तो हम उसको कहते हैं बिब्लियोग्राफी। तो बिब्लियोग्राफी आप आपके रिसर्च रिपोर्ट के एक्स्ट्रा चैप्टर्स में लिखते हो, जो सप्लीमेंट्री चैप्टर्स होते हैं उसमें आप आपके बिब्लियोग्राफी को लिखते हो। सो, याद रखिएगा बिब्लियोग्राफी की हम लिखते हैं रिसर्च रिपोर्ट में ताकि जो रीडर्स है आपके, जो भी आगे रीड करेगा आपके रिसर्च रिपोर्ट को, और उसमें जो भी पर्सन का इंटरेस्ट होगा ताकि वो उनके इंटरेस्ट एरिया को हेल्प कर सके, वो आगे फर्दर और रिसर्च कर सके, इसलिए बिब्लियोग्राफी लिखा जाता है आपकी रिसर्च रिपोर्ट में। सो, इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा option A, helps those interested in further research. भावी शोध के इच्छुक शोधकर्ताओं के लिए सहायक होती है। सो, यहाँ पर जो आपका ऑप्शन ए है ये सही हो जाएगा। मतलब जो भी आगे रिसर्च करने वाले हैं, फर्दर रिसर्च में जिसको और इंटरेस्ट होगा उस टॉपिक में, वो उस टॉपिक को देखकर आगे और रिसर्च कर सकते हैं। सो, यहाँ पर जो आपका ऑप्शन ए है ये सही हो जाएगा। सो, बिब्लियोग्राफी का मेन एम यही होता है, इसीलिए हम रेफरेंसेस लिखते हैं ताकि जो दूसरे रीडर्स हैं उनका इंटरेस्ट अगर कुछ टॉपिक में तो वो आगे फर्दर रिसर्च कर सके। सो, यहाँ पर आपका ऑप्शन है सही हो जाएगा। अब जो इनकरेक्ट ऑप्शन है उन्हें भी हम एक बार देख लेते हैं। Option B shows vast knowledge of the researcher, शोधकर्ताओं के विस्तृत ज्ञान को दर्शाती है। नहीं, हम बिब्लियोग्राफी इसलिए नहीं लिखते हैं कि दिखावा कर सके रिसर्चर, मतलब उनकी जितनी नॉलेज है उनका शो शो ऑफ कर सके, इसीलिए इसलिए बिब्लियोग्राफी नहीं लिखा जाता है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, ये ऑब्वियसली नेगेटिव पॉइंट है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। उसी तरीके से option C has to be exhaustive, मतलब संपूर्ण होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए आपकी बिब्लियोग्राफी, ये ऐसा, ये भी ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। Option D holds no value to research, आपकी बिब्लियोग्राफी का कोई वैल्यू नहीं होता है रिसर्च में, ऐसा नहीं होता है। Bibliography is very important in research, आपको लिखना ही होता है, नहीं तो आपकी रिसर्च हो जाएगी वो प्लेजरिज्म के अंडर आ जाएगी। तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन डी है ये भी गलत हो जाएगा। तो बिब्लियोग्राफी का मेन एम होता है helps those interested in further research. तो यहाँ पर आप जो आपका ऑप्शन ए है, जो आपका विकल्प ए है, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। Next, Snowball sampling is, snowball नमूना चयन। इस क्वेश्चन में हमें स्नोबॉल सैम्पलिंग की डेफिनेशन फाइंड आउट करना है। सो, हम इस फिगर के थ्रू देखेंगे कि स्नोबॉल सैम्पलिंग होती क्या है। जैसे कि आप इस फिगर में देख रहे हो, तो इस फिगर में हम देखेंगे कि स्नोबॉल सैम्पलिंग मतलब स्नोबॉल नमूना चयन क्या होती है। जैसे कि यहाँ पर ये है आपका रिसर्चर, मान लीजिए ये रिसर्चर है। अब रिसर्चर यहाँ पर स्टडी कर रहे हैं कि ऐसे पर्सन जो ड्रग लेते हैं, जो ड्रग कंज्यूम करते हैं, तो रिसर्चर को ये एक दो सैंपल्स मिल गए, रिसर्चर को रिस्पोंडेंट्स मिल गए। सो यहाँ पर जो ड्रग लेते हैं वो खुद से तो आगे नहीं आएंगे, तो यहाँ पर जो आप रिस्पोंडेंट है, रिस्पोंडेंट ही आगे और लोगों को कलेक्ट कर कर लाएंगे जो उनको वो पहचानते हैं। तो उसी तरीके से ये भी रिस्पोंडेंट और दूसरे रिस्पोंडेंट को कलेक्ट कर कर लाएगा, फिर इनके थ्रू ये भी हो सकता है और लोगों को कलेक्ट कर कर लाए, फिर ये पर्सन भी और लोगों को कलेक्ट कर कर लाएंगे, फिर ये पर्सन भी और लोगों को कलेक्ट कर कर लाएंगे। इसी तरीके से इस साइड भी इस पर्सन ने जैसे तीन लोगों को कलेक्ट कर कर लाया, फिर ये पर्सन और तीन लोगों को कलेक्ट कर कर ला सकता है, ये और जितने भी उनके पहचान में लोग हैं, फिर ये और एक को कलेक्ट कर कर लाएगा। इस तरीके से स्नोबॉल सैम्पलिंग में रिसर्चर के पास एक दो लोग रिसर्चर को एक, एक आध रिस्पोंडेंट मिल जाते हैं और वो रिस्पोंडेंट आगे और दूसरे रिस्पोंडेंट को कलेक्ट कर कर लाते हैं और वो उनका सैंपल बन जाते हैं और इस पर रिसर्च अपनी रिसर्च स्टडी परफॉर्म करते हैं। सो इस तरीके से रिसर्चर स्नोबॉल सैम्पलिंग में रिसर्च परफॉर्म करते हैं अपने सैंपल्स पर। अब स्नोबॉल सैम्पलिंग की डेफिनेशन क्या होगी, हम एक एक कर कर सारे ऑप्शंस के थ्रू देखते हैं कि सही आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का, सही विकल्प क्या होगा इस क्वेश्चन का, इस प्रश्न का। तो option A, done for sample of more than hundred people, मतलब सौ से अधिक लोगों के नमूने के लिए किया जाता है। सो नहीं, स्नोबॉल सैम्पलिंग सिर्फ सौ से ज़्यादा लोगों के लिए नहीं किया जाता है। स्नोबॉल सैम्पलिंग की जो डेफिनेशन नहीं होती कि स्नोबॉल सैम्पलिंग में आप हंड्रेड पीपल से ज़्यादा लोगों पर ही आप सैम्पल करते हैं, आप रिसर्च आपकी परफॉर्म करोगे, नहीं। सो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन ए है ये गलत हो जाएगा। Then option B, done when many choices of sample are there. वो चॉइसेस आपके जो आपके पास बहुत सारे चॉइस हो गए तब आप स्नोबॉल सैम्पलिंग परफॉर्म करते हो कि नहीं, तो ये भी आपका ऑप्शन बी भी गलत हो जाएगा। सो ऑप्शन बी क्या है, किया जाता है जब नमूना चयन के कई विकल्प होते हैं। नहीं, आपके पास बहुत सारे चॉइसेस हो गए तो आप स्नोबॉल सैम्पलिंग का यूज नहीं करोगे आ, करोगे, ये स्नोबॉल सैम्पलिंग की डेफिनेशन नहीं होगी। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी गलत हो गया। Then option C, a sampling technique that works like chain referral, मतलब एक नमूना चयन तकनीक है जो श्रृंखला रेफरल की तरह काम करती है। यस, नमूना चयन जो आपकी एक चैन की तरह, चैन रेफर करती है, मतलब आपकी चैन रेफरल की तरह काम करती है। किस तरीके से, जैसे आपने यहाँ पर दो लोगों को कलेक्ट कर लिया, दो लोगों को अपने दो रिस्पोंडेंट हो गए, आपके दो सैंपल्स हो गए, फिर ये सैंपल्स और लोगों को कलेक्ट कर कर लाएंगे, फिर ये लोग और लोगों को कलेक्ट कर कर लाएंगे। इस तरीके से यहाँ पर एक चैन बन रही है। सो, याद रखिएगा स्नोबॉल सैम्पलिंग जो होती है आपकी एक चैन रेफरल होती है जिसमें आप एक चैन की तरह सैंपल्स को सेलेक्ट करते हो। सो, यहाँ पर जो आपका ऑप्शन सी है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। Next, what is your favourite television programme? This is, आपका पसंदीदा टेलीविजन कार्यक्रम कौन सा है? सो, इस क्वेश्चन में हमें एक क्वेश्चन गिवन है जिसमें हमें फाइंड आउट करना है कौन से टाइप का क्वेश्चन होगा। So what is your favourite television programme, मतलब आपका फेवरेट टेलीविजन प्रोग्राम क्या है। सो, ये कौन से क्वेश्चन होगा, या ये क्लोज एंडेड क्वेश्चन होगा, ऑब्जर्वेशनल क्वेश्चन होगा, या फिर एक ओपन एंडेड क्वेश्चन होगा। मतलब आपका पसंदीदा टेलीविजन कार्यक्रम कौन सा है, ये आपका परिवृत्त प्रश्न होगा, प्रश्नात्मक प्रश्न होगा, या फिर एक खुला प्रश्न होगा, हमें ये पता करना है। तो याद रखिएगा यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, आपका एक टेलीविजन, एक फेवरेट टेलीविजन प्रोग्राम है, आप उसको बताएं आपका एक पसंदीदा टेलीविजन कार्यक्रम है, आप उसका नाम बताओगे तो कुछ स्पेसिफिक नाम होगा, बस आप उसका एक नाम ही बताओगे, जैसे किसी का स्टार प्लस, जी टीवी, तो यहाँ पर एक पर्टिकुलर एक नाम है, या अपने टेलीविजन का एक नाम है। तो आप एक स्पेसिफिक नाम है यहाँ पर, आपको कोई डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करना है, आपको बस आपका टेलीविजन का नाम बताना है। सो यहाँ पर ये जो आपका क्वेश्चन हो जाएगा ये आपका क्लोज एंडेड क्वेश्चन हो जाएगा, जिसे हम कहते हैं परिवृत्त प्रश्न। तो क्लोज एंडेड क्वेश्चन में आप yes no type, MCQs type के क्वेश्चंस देखोगे और जिसमें आप स्मॉल वर्ड में आंसर करोगे, जिसमें आप आपकी पूरी ओपिनियन को आगे नहीं रखोगे, उसे हम कहते हैं क्लोज एंडेड क्वेश्चन। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, विकल्प ए आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। देन ऑप्शन बी, जो रिमेनिंग ऑप्शन है उन्हें भी हम एक बार देख लेते हैं। Option B an observational question, जिसे हम कहते हैं एक प्रश्नात्मक प्रश्न। मतलब आपके, आप ऐसा क्वेश्चन पूछ रहे हो कि किसी के ऑब्जर्वेशंस पर बेस्ड हो, आप किसी के ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशनल क्या होता है, किसी को ऑब्जर्व कर कर आप कुछ बता रहे हो। सो यहाँ पर आप किसी ऑब्जर्वेशन पर बेस्ड क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हो, सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी गलत हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C open ended question, जिसे हम कहते हैं खुला प्रश्न और मुक्त प्रश्न। तो ओपन एंडेड क्वेश्चंस क्या होते हैं, जिसमें आप लोगों के ओपिनियन लोगे। जैसे मान लीजिए आपने कोई पिक्चर देख लिया तो आपको उस फिल्म का रिव्यू देना है, तो आप कैसे बता, आपको अगर किसी ने क्वेश्चन पूछ लिया तो आपको उस एक्टर की एक्टिंग कैसी लगी, तो आप ये नहीं बोलोगे कि अच्छी लगी, आप उसको एक्सप्लेन करोगे कि उसने ये सीन अच्छा परफॉर्म किया था, ये सीन, तो आप आपके ओपिनियन आगे रख रहे हो। सो ये आपका ओपन एंडेड क्वेश्चन का एग्जाम्पल होगा। सो ओपन एंडेड क्वेश्चन में आप उस क्वेश्चन को बेसिकली एक्सप्लेन करते हो, आप उस क्वेश्चन को डीप में एक्सप्लेन करोगे, आप आपके ओपिनियन को आगे रखकर उस क्वेश्चन का आंसर करोगे। सो यहाँ पर आपका जो ओपन एंडेड क्वेश्चन है ये भी इस क्वेश्चन का रॉन्ग आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा option A, a close ended question, एक परिवृत्त प्रश्न। Next.
माध्य, माध्यिका एंड बहुलक क्या है? Mean, median and mode are. इस प्रश्न में हमें पता लगाना है माध्य मतलब मीन, माध्य का मतलब मीडियन एंड मोड यानी बहुलक ये क्या है, ये तीनों भी क्या है। ये मेजर्स ऑफ डेविएशन है, सैम्पलिंग के तरीके मतलब नमूने लेने के तरीके है, या मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी मतलब केंद्र प्रवृत्ता के मापन है। तो याद रखिए आपके मीन, मीडियन एंड मोड मतलब माध्य, माध्यिका एंड बहुलक ये तीनों भी आपके केंद्र प्रवृत्ता के मापन है, मतलब मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी है। So measures of central tendency होता क्या है? मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी बताता है कि आपका डेटा किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है स्टैटिस्टिकली। मतलब जैसे मान लीजिए आपको, आपने सैंपल ले लिया, आपने एक पॉपुलेशन लिया, पॉपुलेशन में से कुछ लोगों को चुन लिया जो कि आपका सैंपल, जो कि आपके नमूने बन जाते हैं, और उनसे जो आपको जो भी इंफॉर्मेशन मिल रही है तो आपने उसको कुछ इस ग्रा, ऐसे ग्राफिकल फॉर्म में उसको कन्वर्ट कर दिया, आपकी इंफॉर्मेशन को ग्राफ में कन्वर्ट कर दिया। अब यहाँ पर आप एनालिसिस करोगे आपका डेटा कैसा स्प्रेड है, किस तरीके से आपका डेटा स्प्रेड है, कितने लोग ज़्यादा है, कितना मीन आ रहा है, मतलब एवरेज लोग कितने लोग एवरेज में आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हम इस डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू मतलब इस सेंट्रल टेंडेंसी के थ्रू पता लगाते हैं। सो बेसिकली सेंट्रल टेंडेंसी बताता है कि आपका डेटा कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, कितना आपका डेटा फैला हुआ है, कहाँ पर आपके ज़्यादा एरर्स आ रहे हैं, कहाँ पर आपके गलतियाँ आ रहे हैं। तो ये सारा आपका मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी बताता है। तो basically measures of central tendency मतलब कि केंद्र प्रवृत्ता के मापन ये बताता है कि आपका डेटा किस तरीके से स्प्रेडेड आउट स्प्रेड आउट है, कितना फैला हुआ है। तो अब मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी जो कि होता है मीन, मीन बताता है आपके डेटा की एवरेज वैल्यू। अब जैसे आप स्टडी कर रहे हो कि एक पर्टिकुलर जो सिटी है, इस सिटी में लोगों की एवरेज इनकम कितनी है। सो, जैसे आपने देखा कि ज़्यादातर लोगों की इस डेटा में ज़्यादातर लोगों की एवरेज वैल्यू आपकी आ रही है, मीन आ रहा है कि ज़्यादातर लोगों की जो इनकम है नाइन्टी थाउजेंड से वन लाख के बीच में है। आपके ऐसी मीन आ रहा है कि ज़्यादातर लोगों की इस सिटी में इनकम जो है नाइन्टी थाउजेंड से वन लाख है। सो मीन बताता है एवरेज वैल्यू। एवरेज आप पूरे सिटी में हर एक लोगों का नहीं बता सकते कि किसकी कितनी इनकम है। सो यहाँ पर आप क्या करोगे, एवरेज वैल्यू बताओगे, आप मीन बताओगे कि ज़्यादातर लोगों की इनकम नाइन्टी थाउजेंड से वन लाख के बीच में लाई करती है। उसी तरीके से मीडियन, मीडियन क्या बताती है कि आपके डेटा की जो सेंट्रल वैल्यू है, आपके डेटा की सेंट्रल वैल्यू यानी middle value. So middle value आपके डेटा की मतलब जो सेंटर में लाई करती है, जो मिडल वैल्यू होंगी उसे हम कहते हैं मीडियन। एंड मोड, मोड क्या होता है, आपके डेटे में ऐसी वैल्यू जो सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रही है उसे हम कहते हैं मोड। अब जैसे जैसे मान लीजिए आपके इस डेटे में सबसे ज्यादा बार जो इनकम रिपीट हो रही है, जो इनकम रिपीट हो रही है मान लीजिए वो 95,000 है। ओके, ज़्यादातर लोगों की इनकम 95,000 है। सो आप क्या कहोगे, इस केस में आपकी जो मोड की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 95,000, क्योंकि ज़्यादातर लोगों की जो इनकम है वो 95,000 है। मतलब ऐसा डेटा, ऐसा नंबर, आपका जो डेटा है उसमें ऐसा नंबर जो ऐसी फ्रीक्वेंसी जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रही है, जो मैक्सिमम टाइम रिपीट हो रही है, उसे हम कहते हैं मोड। सो ये तीनों भी आपके मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी है जो बताता है आपका डेटा किस तरीके से स्प्रेड आउट है। सो यहाँ पर इस प्रश्न का आपका सही विकल्प हो जाएगा विकल्प C, measures of central tendency. याद रखिएगा माध्य, माध्यिका और बहुलक ये तीनों भी आपके केंद्र प्रवृत्ता के मापन है, मतलब मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी है। सो इस प्रश्न का सही विकल्प हो जाएगा आपका option C, measures of central tendency, केंद्र क्रूरता के मापन। अगला प्रश्न, परिकल्पना परीक्षण शोध के कौन से प्रकार की मुख्य संकल्पना है? Hypothesis testing is the main concept of which type of research. इस प्रश्न में हमें यह पता लगाना है और ये फाइंड आउट करना है कि आप कौन से प्रकार के शोध में आपकी जो परिकल्पना है उसका परीक्षण करते हो, मतलब आपके आप कौन से टाइप ऑफ रिसर्च में आपके हाइपोथेसिस को आप टेस्ट करते हो, मतलब परीक्षण करते हो, हमें ये पता लगाना है। तो याद रखिएगा आप सिर्फ और सिर्फ आपकी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च मतलब प्रयोगात्मक शोध, इसी शोध में आप आपकी जो परिकल्पना है उसको टेस्ट करते हैं, आपकी जो हाइपोथेसिस है उसका परीक्षण करते हो, आपकी परिकल्पना को परीक्षण करते हो, मतलब कि जो हाइपोथेसिस है उसको टेस्ट करते हो। जैसे हाइपोथेसिस क्या बताती है कि दो वेरिएबल्स के बीच में आप कोई गेसेस करते हो, आप मान लेते हो कि ऐसा करने से ऐसा हो जाता है, तो उसको हम कहते हैं हाइपोथेसिस। उसी तरीके से एक्सपेरिमेंटल रिसर्च भी होती है। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च मतलब प्रयोगात्मक शोध। तो इसमें क्या करते हो आप, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में आप क्या करते हो कि आप cause and effect relationship find out करते हो दो वेरिएबल्स के बीच में, मतलब आप कारण और प्रभाव देखते हो किसी दो चरों के बीच में, दो चरों के बीच में कैसा कारण और प्रभाव है, एक वेरिएबल दूसरे वेरिएबल पर कैसा प्रभाव दिखा रहा है, आप ये एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में फाइंड आउट करने की कोशिश करते हो। सो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में आप बेसिकली करते क्या हो, प्रयोगात्मक रिसर्च में आप बेसिकली करते क्या हो कि आप आपके पास जो कोई दो वेरिएबल होते हैं उस पर आप गेसेस कर लेते हो, उसको आप मान लेते हो थोड़ी देर के लिए कि ऐसा करने से ऐसा हो सकता है, और उसी को आप आपके रिसर्च में टेस्ट करते हो कि एक वेरिएबल का क्या कारण और प्रभाव हो रहा है, मतलब कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप क्या है बिटवीन दी वेरिएबल्स, मतलब आपके जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और डिपेंडेंट वेरिएबल है उनके बीच में कैसा कारण और प्रभाव है, एक वेरिएबल का दूसरे वेरिएबल पर कैसा प्रभाव है, यही आप एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में फाइंड आउट करते हो। और एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में आप आपकी जो परिकल्पना होती है उसको टेस्ट करते हो। सो याद रखिएगा आपका यहाँ जो विकल्प ए आपको दे रखा है ये आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अब जो गलत उत्तर है उससे भी हम एक बारी देख लेते हैं। जैसे आपको यहाँ पर विकल्प भी गिवन है हिस्टोरिकल रिसर्च, जिसे हम कहते हैं ऐतिहासिक शोध। सो हिस्टोरिकल रिसर्च में आप क्या करते हो, अतीत की घटनाओं के बारे में पढ़ते हो, अतीत की घटनाओं के बारे में जानकारी लेते हो। सो हिस्टोरिकल रिसर्च में आप कोई आपकी परिकल्पना का परीक्षण नहीं करते हो, मतलब आप ऐतिहासिक शोध में आप कोई आपकी परिकल्पना का परीक्षण नहीं करते हो, मतलब आपके हाइपोथेसिस को टेस्ट नहीं करते हो। सो यहाँ पर आपका जो विकल्प बी है ये गलत हो जाएगा। और विकल्प सी आपको गिवन है सर्वे रिसर्च, मतलब जिसे हम कहते हैं सर्वेक्षण शोध। इस शोध में आप क्या करते हो, आप जानकारी कलेक्ट करते हो, मतलब आपके जो नमूने होते हैं उनसे आप इंफॉर्मेशन और डेटा कलेक्ट करते हो, आप आपकी जानकारी लेते हो, नमूनों के थ्रू आप क्या करते हो, उनसे जानकारी कलेक्ट करते हो, इंफॉर्मेशन ले लेते हो। सो सर्वेक्षण शोध मतलब सर्वे रिसर्च में भी आप किसी हाइपोथेसिस को टेस्ट नहीं करते हो, आपकी परिकल्पना का परीक्षण नहीं करते हो। तो यहाँ पर आपका जो विकल्प सी है ये भी गलत हो जाएगा। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए और विकल्प ए, जिसे हम कहेंगे प्रयोगात्मक शोध, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। अगला प्रश्न, random sampling is helpful as it is अनियमित रैंडम प्रतिचयन सैंपलिंग सहायक होती है क्योंकि यह। इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है आपकी जो रैंडम सैंपलिंग है ये हेल्पफुल होती है क्योंकि मतलब आपको बेसिकली इस क्वेश्चन में रैंडम सैंपलिंग जो है उनकी बेनिफिट आपको बताना है, उसका क्या आ, आपका यूजफुल होता है, उसका प्रॉपर बेनिफिट बताना है, उसका क्या बेनिफिट होता है आप अगर रैंडमली पॉपुलेशन में से मेंबर्स को आपके सैंपल्स को चुन रहे हो तो, मतलब कि जो जनसंख्या है आपकी पॉपुलेशन, पॉपुलेशन में से आप मेंबर्स को रैंडमली सिलेक्ट कर रहे हो और ये आपका सैंपल बन गई है। सो, यहाँ पर आप क्या करोगे, आप ये नहीं कहोगे कि आप मैं इस पर्सन को सिलेक्ट करूँगा, मैं इस पर्सन को सिलेक्ट करूँगा, मैं इस पर्सन को, बल्कि आप रैंडमली किसी भी तरीके से ले सकते हो। आपके यहाँ पर आप आपकी कन्वीनियंस, आपके पर्पस के अकॉर्डिंग पॉपुलेशन में से मेंबर्स को नहीं लेंगे, मतलब आप आपके अनुमान, आपके अंदाजे को आगे रखकर जनसंख्या में से आपके नमूनों को नहीं चुनोगे। सो इसे हम कहते हैं रैंडम सैम्पलिंग। अब रैंडम सैम्पलिंग का बेनिफिट क्या होता है, हम एक एक करके सारे ऑप्शंस को देख लेते हैं। So option A enables probability of selection of each unit in the population. So yes, यहाँ पर आपको ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ऑप्शन ए बता रहा है समष्टि में सम्मिलित प्रत्येक इकाई के चयन की संभवता के संभव बनाता है, मतलब आपकी जो पॉपुलेशन है पॉपुलेशन में से हर एक मेंबर्स के चुने जाने का चांस इक्वल होगा।
जैसे यहाँ पर मैंने आपको कहा आप रैंडमली सिलेक्ट करोगे, कुछ भी आप रैंडमली सिलेक्ट कर सकते हो। आप ऐसा नहीं बता सकते हो यहाँ पर कि मुझे इस पर्सन को लेना है तो मैं इसी को लूंगा, आप ऐसा नहीं करोगे, बल्कि आप रैंडमली सिलेक्ट करोगे। तो आप अगर रैंडमली सिलेक्ट कर रहे हो तो पॉपुलेशन में से हर एक मेंबर्स के सिलेक्ट होने का चांस इक्वल हो जाता है। तो यहाँ पर हर एक मेंबर के चुने जाने का चांस होता है। ऐसा नहीं होगा कि ये मेंबर आप कभी सिलेक्ट ही ना कर पाओ, आप रैंडम तरीके से सिलेक्ट कर रहे हो तो कोई भी सिलेक्ट होने का चांस हो जाता है। सो रैंडम सैम्पलिंग यही होती है जिसमें पॉपुलेशन में से आपकी जनसंख्या में से हर एक मेंबर के हर एक व्यक्ति के सिलेक्ट होने का चांस इक्वल होता है। सो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन ए है ये सही हो जाएगा। देन हम रिमेनिंग ऑप्शन भी देख लेते हैं जो इनकरेक्ट ऑप्शन है। Option B make selective sampling, मतलब आप पॉपुलेशन में से ऐसे मेंबर्स को चुन रहे हो जो कि सिलेक्टिव हो, कुछ ही मेंबर्स को चुन रहे हो, मतलब जैसे अपने कन्वीनियंस आपके पर्पस के अकॉर्डिंग कि मैं इस इस पर्सन को ही चुनूंगा, मैं इस पर्सन को ही चुनूंगा, तो आप इस तरीके से रैंडम सैम्पलिंग में चूज नहीं कर सकते हो, ये रैंडम सैम्पलिंग का बेनिफिट नहीं होगा। सो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन बी है ये गलत है। चयनात्मक प्रतिचयन की प्रस्तुत करना आ, करता है, ये गलत है आपका option. Then option C it is not the simple form of data collection, नहीं, आपका जो रैंडम सैम्पलिंग ये सबसे सिंपलेस्ट डेटा कलेक्शन मेथड होता है। आप इसे सिंपलेस्ट तरीके से डेटा को कलेक्ट कर सकते हो क्योंकि आप पॉपुलेशन में से हर एक रैंडमली चूज कर रहे हो। सो, यहाँ पर आपका जो आप डेटा कलेक्ट करोगे हर एक मेंबर से, ये सिंपलेस्ट फॉर्म होता है डेटा कलेक्ट करने का, याद रखिएगा ये। सो, यहाँ पर आपका ऑप्शन सी है ये भी गलत हो जाएगा। सो, इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा option A, enables probability of selection of each unit in the population, मतलब पॉपुलेशन में से हर एक मेंबर के सिलेक्ट होने का चांस आपका इक्वल हो जाएगा। And thank you for watching this video. Good luck with your preparation and see you tomorrow with another video.